इस exercise में आपको एक के बाद एक कुछ शब्द दिये जाएंगे आपको इनके gender पहचानने हैं यानि यह masculine है, feminine है, common है या neuter है हर शब्द के लिए आपके पास होंगे 10 seconds जिसका ध्यान रखने के लिए एक stop watch उपर चलेगी समय की समाप्ते पर उत्तर दिखा दिया जाएगा अपने उत्तर पर उसी समय सही या गलत का निशान लगा लें क्योंकि जल्द ही अगला शब्द बता दिया जाएगा पूरी exercise खत्म होने पर अपना score चेक करें अब एक notebook और pen लेकर तयार रहें प्रॉंद जय होने के रहेंगा जाएगा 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 झाल खत्म होने ओक उपर जसाओदी बताराभ जाएगर साफ़ी की समयाऑर कषड़ी झाल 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 कर दो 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 झाल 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 या प्रेक्टिस एक्सराइज यही पर समाप्त होती है यदि आपका स्कोर यदि आपका स्कोर सत्रा से बीस अंक के बीच रहा है तो यह बहुत अच्छा प्रदर्शन है यदि आपका प्रदर्शन यदि आपको सुदार के जिए यदि आपको सुदार की जरूरत है और यदि आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें शेर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के बाद आपको एक बेल आइकन दिखेगा उसे आप जरूर प्रेस करें ताकि हम तुरंत आपको हमारे नए वीडियोस के बारे में जानकारी बेच सकें धन्यवाद